Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. सभापति महोदय, आज हम जिस स्थान पर बैठे हैं उसका अपना महत्वपूर्ण इतिहास है। यह वह स्थान है जिसने संतवाणी दी, सारे देश को जागृत किया और सदा के लिए मनुष्य को ऊँचा स्थान प्राप्त करने का मार्ग बताया। मैं तो यह जानता हूँ कि हमारा यह स्थान केवल संतों का नहीं, देशभक्तों का भी स्थान है। यहाँ राजनीति का भी महत्व कम नहीं रहा है। आपका इतिहास जब इतना महत्वपूर्ण है तो उसके अनुसार आपकी प्रतिष्ठा भी होनी चाहिए। आपने कहा है कि यह राज्य दूसरे नए राज्य में शामिल हो जाएगा। शायद आप ऐसा ही चाहते हैं और इसलिए ऐसा हो रहा है। सरकार की नीति में कुछ समय तो लगता ही है, परंतु जहाँ तक मैं समझता हूँ यह सब बिना किसी कष्ट के हो जाएगा। आशा है कि सारे देश के लिए जो योजनाएँ बन रही हैं उनसे सारे देश का जीवन स्तर उन्नत होगा, जिसके फलस्वरूप इस देश से बीमारी और अशिक्षा दूर की जा सकेगी। आपके क्षेत्र को भी इन सब योजनाओं का पूरा पूरा लाभ मिलना चाहिए और मिलेगा। यह दूसरी बात है कि जब भोजन परोसा जाने लगता है तो परोसने वाला एक होता है और वह एक ओर से आरंभ करके फिर दूसरी ओर जाता है और एक चीज़ के बाद दूसरी चीज़ की बारी आती है। सब लोगों को सब चीज़ एक साथ नहीं मिल सकती। आप यह समझें कि आप लोगों के लिए भोजन तैयार है। हमें अपने देश को उन्नत करना है।
जब ऐसा समय होता है, अपने को उसके अनुसार ढालना पड़ता है, उसी के अनुसार काम करने, अपने को संसार के और देशों की तुलना में रखकर हमें काम करने की योग्यता प्राप्त करनी होती है। स्वतंत्रता पाने के बाद पिछले करीब तीस वर्षों से हम इसी धुन में लगे हुए हैं कि इस देश को किस तरह से ऐसा बना दिया जाए जिससे इसकी गणना भी संसार के उन्नत देशों में हो, क्योंकि यह तो जानी और मानी हुई बात है कि यह देश सदा एक ऐसा देश रहा है जिसकी गिनती संसार के महान देशों में होती रही है। हमारे देश के गुण, संपत्ति और समृद्धि ही इसके दुर्भाग्य के कारण रहे हैं, क्योंकि जितने विदेशी यहाँ आए, जितने आक्रमण किए गए, वह सब कुछ इस देश की संपत्ति और समृद्धि से आकृष्ट होकर ही हुए हैं। यह बात बहुत पुराने समय की नहीं है। अंग्रेज़ों के समय तक भी यही बात रही है। यह भी सच है कि इस देश पर जितने आक्रमण हुए, उन सब में विदेशियों को हमारे पारस्परिक झगड़ों और आपसी फूट से इस देश को पराधीन करने में सहायता मिली। जब हम में एकता की भावना जागी तो हम फिर स्वतंत्र हो गए। इसलिए सबसे बड़ी चीज़ है एकता की भावना, जिसके द्वारा हमें स्वतंत्रता मिली थी और जिसके बल पर हम इस देश को स्वतंत्र रख सकते हैं। अध्यक्ष महोदय, जिस समय मैंने माननीय वित्त मंत्री महोदय के बजट भाषण को सुना, उस समय मुझे प्रसन्नता हुई कि एक ऐसा व्यक्ति बोल रहा है जो आशावादी दृष्टिकोण रखता है और जो शायद ठीक दिशा में देश को ले जाएगा। लेकिन जब उनके प्रस्ताव सामने आए, उनके सुझाव सामने आए तो मुझे बड़ी निराशा हुई। उनके जो प्रस्ताव तथा सुझाव सामने आए, उनके बारे में बहुत कुछ कहा जा सकता है और बहुत कुछ कहा भी जा चुका है, बहुत से सदस्यों ने जो कुछ कहा है, मैं उसमें और कुछ नहीं जोड़ना चाहता हूँ। यह खुशी का विषय है कि सदन के दोनों ओर के बहुत से लोगों ने अपने सुझाव रखे, जिनका दृष्टिकोण राष्ट्रवादी है और जो यथार्थवादी ढंग से सोचते हैं। मैं आशा करता हूँ कि वित्त मंत्री जी उनके सुझावों पर अवश्य ध्यान देंगे। मैं उनमें केवल एक बात और जोड़ना चाहता हूँ। जो कुछ नए कर लगाए गए हैं, उनमें से एक अर्थात जो छोटे समाचार पत्रों के ऊपर डाक शुल्क बढ़ाया गया है, वह देश के लिए अच्छी बात नहीं है, लोकतंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है। छोटे समाचार पत्रों के ऊपर डाक शुल्क नहीं होना चाहिए। साथ ही जो पुस्तकों का डाक खर्च होता है, उसमें भी कमी होनी चाहिए। हमारा देश गाँवों में रहता है, जहाँ पर किताबों की दुकानें नहीं हैं। यदि हम चाहते हैं कि पुस्तकों का प्रसार हो, देश में शिक्षा बढ़े, तो उसके लिए ज़रूरी है कि लोगों को पुस्तकें सस्ते भावों पर मिल सकें। मैं समझता हूँ कि उससे कोई बहुत बड़ा अंतर पड़ने वाला नहीं है, लेकिन इससे देश के अंदर शिक्षा के प्रसार में सहायता मिलेगी। मैं समझता हूँ कि वित्त मंत्री इस ओर ध्यान दें। दूसरी बात जिसकी ओर मैं वित्त मंत्री का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ, वह है हमारे अवकाश प्राप्त लोगों की मांग कि उनका महँगाई भत्ता भी बढ़ाया जाए। मैं समझता हूँ कि उनकी यह मांग बहुत उचित है। हम सामाजिक सुरक्षा की बात तो बहुत करते हैं, लेकिन इस संबंध में कुछ नहीं कर पाते हैं। आज सामाजिक सुरक्षा की आवश्यकता उन लोगों को है जो अवकाश ले चुके हैं। जब उन्हें अवकाश लिया तब रुपये की कीमत अधिक थी और चीज़ें भी इतनी महँगी नहीं थीं। आज की स्थिति में वे गुजारा नहीं कर पा रहे हैं। आज जब कीमतें इतनी बढ़ गई हैं तो उनकी पेंशन की ओर भी हमें ध्यान देना चाहिए।
बजट में करों में कुछ राहत दी गई है, लेकिन कुछ चीज़ों पर कर बढ़ाए गए हैं। जिन चीज़ों पर कर बढ़ाए गए हैं, उनमें से अधिकतर वे चीज़ें हैं जो आम आदमी के उपयोग में नहीं आती हैं। मंत्री महोदय ने करों में जो राहत दी है, उससे निश्चय ही गरीब जनता को लाभ होगा। कर प्रणाली को सरल बनाया जाए तथा इस प्रकार के कर लगें जिनका गरीबों पर असर न पड़े। स्टॉप।